नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल iconic India में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं पाँच रुपए के एक ऐसे सिक्के के बारे में जो कि आम चलन में जनरल सर्कुलेशन के लिए जारी हुआ था, लेकिन उस पाँच रुपए के सिक्के की कीमत मार्केट वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है। वो पाँच रुपए का एक रेयर Mule coin है जो कि आम चलन के लिए जारी किया गया था। वो पाँच रुपए का सिक्का इतना ज़्यादा वैल्यूएबल और कलेक्टेबल है, वो काफ़ी बार ऑक्शन में भी बिक चुका है। कितनी कीमत पर वो ऑक्शन में बिक चुका है वो भी मैं सारी डिटेल आपको आज के इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग है। आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट दे सकती है, क्योंकि मैं जो सिक्का आपको बताने वाला हूँ, हो सकता है वो सिक्का आपके पास भी मिल जाए और वो रेयर सिक्का है। मार्केट वैल्यू जैसा मैंने बताया बहुत ज़्यादा है उस सिक्के की, और जितने भी रेयर Mule कॉइन्स हैं वो उनमें से जो महंगे Mule कॉइन्स हैं उनमें से एक सिक्का है। तो ये वीडियो पूरा अंत तक जरूर देखें आप, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके उस बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मेरे चैनल पर आपको ऐसे ही कीमती रेयर भारतीय सिक्कों की जानकारी मिलती रहती है समय समय पर, जिसमें Mughal, British India, Republic India, Delhi सल्तनत के सिक्के शामिल होते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके उस नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दें। आप जानते हैं पांच रुपए के उस रेयर Mule coin के बारे में जो कि आम चलन के लिए जारी हुआ था। तो अब बात करते हैं उस पांच रुपए के रेयर Mule variety के कॉइन के बारे में। मेरे हाथ में जो तीन सिक्के आप देख रहे हैं, इसमें दो पांच रुपए के हैं और एक है पचास पैसे का सिक्का। इन तीनों सिक्कों के माध्यम से मैं आपको उस रेयर Mule variety के सिक्के के बारे में बताने वाला हूं। ये है छह ग्राम वजन के स्टेनलेस स्टील के वेव्स वाले कॉइन। बहुत सारे लोग इनको वेव्स वाले पांच रुपए के सिक्के बोलते हैं। देखेंगे आप यहाँ पर कॉइन के ओवर साइड, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अशोका लॉयन कैपिटल और ऊपर भारत इंडिया, नीचे ईयर। कॉइन के रिवर साइड आप देखेंगे तो यहाँ पर है information technology represented as waves, यानी कि जो थीम है ये है IT represented as waves. Information technology की थीम पर ये पांच रुपए के स्टेनलेस स्टील के सिक्के बनाए गए थे, जिनको शॉर्ट में वेव्स वाले पांच रुपए के सिक्के कहा जाता है। अब ये वेव्स वाले पांच रुपए के जो सिक्के हैं ये भारत की तीन अलग अलग मिंट्स में इनकी ढलाई की गई थी। बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद मिंट की तरफ से इन सिक्कों की ढलाई की गई थी और ये दो साल ही सिक्के देखने को मिलते हैं 2007 और 2008 में। 2007 और 8 में दोनों में ही इन तीन मिनट से इन सिक्कों की ढलाई की गई थी। अब आते हैं मेन उस टॉपिक पर जिस सिक्के के बारे में आपसे बात करने वाला हूं।
इस 50 पैसे को भी साइड में रखते हैं और फिलहाल ये मैं दो पांच रुपए के सिक्के आपको दिखा रहा हूं। अब जिस Mule वैरायटी के सिक्के के बारे में आपको मैं बता रहा हूं वो आपको 2008 के सिक्कों में देखने को मिलेगी। ये 2008 का जो सिक्का आप देख रहे हैं कलकत्ता मिंट का, आप ध्यान दें 2008 कलकत्ता मिंट का सिक्का आपको देखना है। ईयर के नीचे कोई भी मिंट मार्क आपको देखने को नहीं मिलेगा कलकत्ता मिंट के सिक्के में। अब ये है वेव्स वाला पांच रुपए का नॉर्मल कॉइन, जिसके रिवर्स साइड आप देख सकते हैं और ओवर साइड आप देख सकते हैं। उस Mule कॉइन की पहचान होगी कॉइन के ओवर साइड से, यानी उस Mule कॉइन में दूसरे सिक्के की डाई इस्तेमाल की गई थी और वो छोटी डाई है जिसका साइज 22 mm है। इस सिक्के का जो साइज है, पूरा जो इस सिक्के का साइज है वो है 23 mm। तो अगर इस पे छोटी डाई स्ट्राइक की जाएगी जो है 22 mm, यानी कि 22 mm की डाई इस पर लगाई जाएगी, तो यहां पर डबल रिम देखने को मिलता है। एक तो ये आउटर रिंग है, ये बाहर की रिंग है, और एक अंदर रिम आ जाती है, तो डबल रिम हो जाता है क्योंकि डाई छोटी लगी है। उस डाई छोटी लगने की वजह से ये अशोक स्तंभ भी छोटा हो जाता है, वो मैं आपको पहचान बताता हूं। अब ये है वो Mule कॉइन जिसके बारे में आपको बता रहा हूं। अब इसको ओवर साइड से देखते हैं, अब आपको इजीली पता चल जाएगा मैं क्या बोल रहा हूं आपसे। ये है कलकत्ता मिंट का 2008 का वेव्स वाला Mule कॉइन। अब आप ये देखेंगे तो यहां पर साइड में डबल रिम है, यानी कि इस सिक्के में आपको ध्यान से देखें तो इस सिक्के में आपको यहां पर गहराई देखने को मिलेगी, क्योंकि इस पे छोटी डाई लगी है, वो लगी है 50 पैसे की। ये देखें, इस 50 पैसे को ओवर साइड से देखें तो यहां से आप देखेंगे तो ये 50 पैसे का सिक्का सेम ऐसा ही दिखता है जैसा ये वेव्स वाला सिक्का ओवर साइड से दिखता है। अब ये देखें तो ये दोनों बिल्कुल सेम है और दोनों ही ये कलकत्ता मिंट के हैं, 50 पैसे भी, ये पांच रुपए भी। तो इस डाई को अगर यहां पर स्ट्राइक करते हैं तो ये देखें साइज में पूरा फर्क आता है। ये देखें साइड से, ये देखें पूरा ये पांच रुपए का सिक्का पूरा साइज में बड़ा है क्योंकि इसका साइज है 23 mm और ये जो 50 पैसे का सिक्का है ये है 22 mm। इस वजह से जब इस छोटी डाई को यहां पर स्ट्राइक किया गया तो इस वजह से यहां पर ऐसा ही डबल रिम देखने को मिलती है और थोड़ा ही गहराई देखने को मिलती है ऊपर से। और अशोक स्तंभ भी छोटा देखने को मिलता है अगर हम कंपेयर करें नॉर्मल कॉइन से। नॉर्मल कॉइन का अशोक स्तंभ आप देखें एक बार ध्यान से, ये देखें ये नॉर्मल कॉइन है जिसका अशोक स्तंभ आपको बड़ा देखने को मिलेगा और ये Mule कॉइन है जिसका अशोक स्तंभ आपको छोटा देखने को मिलेगा। छोटा दिखने का कारण ये है क्योंकि इस पे 50 पैसे की डाई स्ट्राइक हुई है ओवर साइड। कलकत्ता मिंट की तरफ से ये सिक्का देखने को मिलता है। ये देखें पाँच रुपए का सिक्का आपको बड़ा दिखेगा और ये आपको छोटा दिख रहा है। अब ये जो सिक्का मैं आपको बता रहा हूँ बहुत रेयर है। 2017 के ऑक्शन में ये, क्लासिकल के ऑक्शन में ये पाँच हज़ार रुपए की कीमत में ये सिक्का बिक चुका है और आज की डेट में भी ये सिक्का बहुत ज़्यादा रेयर है। ऐसे सिक्के बाय मिस्टेक मिंट की तरफ़ से बन जाते हैं और कभी कभी जानबूझकर भी दूसरे सिक्के की डाई को इस्तेमाल किया जाता है। तो ये है वो पाँच रुपए का रेयर Mule Coin जो कि आज से दो तीन साल पहले पाँच हज़ार रुपए की कीमत में भी बिक चुका है एक ऑक्शन में और आज की डेट में भी इसकी कीमत करीब करीब दो हज़ार रुपए से और चार हज़ार रुपए तक चल रही है। अगर ये सिक्का आपके पास है फाइन कंडीशन से लेकर और एक्स्ट्रा फाइन तक, यूएनसी कंडीशन में आज भी सिक्के की चार से पाँच हज़ार रुपए ही कीमत है। तो ये बहुत रेयर सिक्का है। इस सिक्के की मैंने आपको पहचान कर बता दी है कैसे करनी है। ये वेव्स वाला पाँच रुपए का सिक्का है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना आप और ओवर साइड से भी स्क्रीनशॉट आप ले लेना। इजीली आप पता लगा सकते हो ये Mule Coin है, जैसे मैंने बताया छोटी डाई इस्तेमाल हुई है, तो इस वजह से ये सिक्का इस तरह से देखने को मिलता है एजेस की तरफ से। आज की इस वीडियो को ये खत्म करता हूँ। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके उस बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबा दे ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आज की इस वीडियो को यही खत्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।